चाहिए दोस्तों। अब हमने होम पेज का पहला पार्ट कर लिया है, हम दूसरे पार्ट पर चलेंगे, जो कि पॉपुलर आर्टिकल सेक्शन है। यहाँ पर कुछ ब्लॉग पोस्ट है, इसे अच्छे से लेआउट को बनाने के लिए हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करना है। हम अपने Wordpress डैशबोर्ड पर वापस जाते हैं। इस आइकॉन पर जाएँगे और एग्जिट करेंगे। एग्जिट करने से पहले आप अपने पेज को अपडेट कर लीजिए ताकि सारे चेंजेस सेव हो जाएँ। और फिर आप एग्जिट पर क्लिक कीजिए। फिर आप यहाँ पर Wordpress आइकॉन पर क्लिक कर सकते हैं। इससे हम अपने Wordpress डैशबोर्ड पर वापस जाएँगे। अब हम प्लगइन्स पर दोस्तों जाएँगे और ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। जो प्लगइन हम यूज़ करेंगे वो है दी Post Grid. हम सर्च बार में ये टाइप करेंगे तो अभी जो यहाँ पहली चीज आएगी, हम इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे और फिर एक्टिवेट करेंगे। हम नीचे स्क्रॉल करके सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे। प्लगइन्स पर वापस जाते हैं और अपना प्लगइन देखते हैं। ये यहाँ पर है और ये एक्टिवेट हो गया है, लेकिन हमें ऑटो अपडेट भी इनेबल करना है, तो हम इनेबल ऑटो अपडेट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्लगइन के लिए भी हम कर देते हैं Wordpress इंपोर्टर, जिसे हमने अपने डमी ब्लॉग पोस्ट को इंपोर्ट करने के लिए यूज किया था। अब हमारा प्लगइन इंस्टॉल हो गया है। हम होम पेज पर वापस जाएँगे। हमने ऑलरेडी Elementor यूज कर लिया है, तो हम एडिट विद Elementor पर क्लिक करेंगे। इससे हम अपने एडिटर पर वापस चले जाएँगे। सबसे पहले नया सेक्शन क्रिएट करते हैं। यहाँ प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे दोस्तों। इस बार ये एक वन कॉलम सेक्शन होगा। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। अभी हम अपने यहाँ एलिमेंट्स पर जाते हैं, नाइन डॉट्स पर क्लिक करके, जो कि है दोस्तों टीपीजी ग्रिड लेआउट। हमने प्लगइन को इंस्टॉल कर लिया है, इसलिए आप इस एलिमेंट को देख सकते हैं। हम इसे अपने सेक्शन में ट्रैक करेंगे। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी पोस्ट दिख रही है। हमें अब कुछ सेटिंग्स में जाना है। यहाँ लेआउट के लिए हम लेआउट वन रखेंगे। सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। फील्ड सिलेक्शन के लिए हम कुछ चीजों को डी सेलेक्ट करेंगे। हम इस सेक्शन टाइटल और मेटा डाटा को भी डी सेलेक्ट कर देंगे। अब ये एक्सेप्ट कंटेंट मेन्यू खोलते हैं। अभी प्रीव्यू टेक्स्ट के नंबर ऑफ कैरेक्टर्स जो हैं हम उनको आ, कम करते हैं। जैसे कि देखिए दोस्तों, जो 170 है काफी होगा। हम रीड मोर बटन पर भी दोस्तों क्लिक करेंगे। मैं बटन स्टाइल को डिफॉल्ट स्टाइल से ओनली टेक्स्ट बटन में चेंज करूँगा। इसके बाद ये ठीक है, मुझे आइकॉन चाहिए तो मैं यहाँ पर आइकॉन एक्टिवेट करूँगा। यहाँ पर क्लिक करके आइकॉन चूज करूँगा। मुझे एरो जैसा कुछ चाहिए। हम इस एरो को चूज करेंगे और इंसर्ट पर क्लिक करेंगे। इससे ये एरो यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके स्टाइल सेटिंग्स पर जाते हैं।
और फिर यहाँ पर रीड मोड सेक्शन पर क्लिक करते हैं और टेक्स्ट कलर को चेंज करते हैं। मुझे ये एक्सेंट कलर चाहिए जो कि ग्रीन है। टेक्स्ट कलर के अंदर मैं इस ग्लोब आइकॉन पर क्लिक करूँगा। इसके बाद मेरे सारे ग्लोबल कलर शो हो जाएँगे। मैं एक्सेंट कलर लूँगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये ग्रीन में चेंज हो जाएगा। या हम पोस्ट टाइटल पर जाएँगे। आप देख सकते हैं कि जब हम टाइटल पर होवर करेंगे तो ये ब्लू हो जाता है। हम इसे भी अपने एक्सेंट कलर में चेंज करना चाहते हैं। तो पोस्ट टाइटल के अंदर नॉर्मल से ग्लोबल में स्विच करेंगे। यहाँ पर हम होवर कलर को डिफाइन कर सकते हैं तो फिर मैं ग्लोब आइकॉन पर क्लिक करूँगा और अपना एक्सेंट कलर चूज़ करूँगा। अब हम देख सकते हैं जब हम टाइटल पर होवर करेंगे तो ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। इसके बाद कार्ड पर क्लिक करेंगे। अब हमें पोस्ट के लिए रेडियस ऐड करना है, जैसे कि यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट कार्ड, हम कार्ड बॉर्डर रेडियस पर जाएँगे। इन वैल्यूज़ को लिंक रखेंगे। हम अप एरो पर क्लिक कर सकते हैं और इसे 20 में चेंज कर सकते हैं। इससे अराउंड कॉर्नर्स ऐड हो जाएँगे जो कि बहुत ही बेहतर लग रहे हैं। हमें बॉक्स शेडो भी ऐड करनी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों, बॉक्स शेडो के बगल में जो पेन आइकॉन बना है, उस पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर आप शेडो की वैल्यू भी चेंज कर सकते हैं, पर मुझे लगता है कि ये अच्छा लगता है तो मैं इसे चेंज नहीं करूँगा। हम टाइटल और प्रीव्यू टेक्स्ट का टेक्स्ट साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। हमें ऊपर स्क्रॉल करना है और पोस्ट टाइटल पर जाना है। हम यहाँ पर टाइपोग्राफी देखेंगे और पेन आइकॉन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम इस साइज़ को चेंज कर सकते हैं। हम इसे बड़ा या छोटा कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा बड़ा करूँगा जो कि अच्छा लग रहा है। इसके बाद मैं एक्सेप्ट पर जाऊँगा, फिर टाइपोग्राफी पर, और यहाँ साइज़ एडजस्ट करूँगा। मुझे थोड़ा बड़ा चाहिए कुछ इस तरह से। मैं पोस्ट टाइटल पर दोस्तों वापस जाता हूँ और टेक्स्ट साइज़ को थोड़ा छोटा करूँगा 22 ठीक है। इसे सेव करने के लिए हमें अपडेट पर क्लिक करना है। इस सेक्शन के लिए केवल टाइटल मिसिंग है, जैसे कि पॉपुलर आर्टिकल या फिर रीसेंट ब्लॉग पोस्ट। तो अभी यहाँ पर दोस्तों हम एलिमेंट्स आइकॉन पर जाते हैं और अपने ब्लॉग पोस्ट सेक्शन के ऊपर एक हेडिंग ट्रैक करते हैं। फिर हम यहाँ पर टेक्स्ट चेंज करेंगे, जैसे कि पॉपुलर आर्टिकल्स। हम इसका साइज़ चेंज करेंगे, स्टाइल पर जाएँगे, फिर टाइपोग्राफी पर सबसे पहले साइज़ को थोड़ा बड़ा करिए, जैसे कि 36।
हम इसके वेट को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि 700 जिससे कि थोड़ा बड़ा हो जाएगा। हम यहाँ पर थोड़ी पैडिंग या टेक्स्ट के नीचे मार्जिन भी ऐड कर सकते हैं। एडवांस्ड पर जाते हैं और मार्जिन वैल्यू को अनलिंक कर देते हैं और बॉटम मार्जिन को बढ़ा दीजिए 10 पिक्सल्स, ठीक है। हमें सेक्शन के ऊपर थोड़ी मार्जिन ऐड करनी है और नीचे भी। अभी अपने ब्लॉग पोस्ट सेक्शन को सेलेक्ट करते हैं, फिर हम एडवांस पर जाते हैं। सबसे पहले इन वैल्यूज को अनलिंक्ड कीजिए। टॉप के लिए मैं लगभग 30 पिक्सल्स ऐड करूंगा और बॉटम के लिए ऐड करूंगा 100 पिक्सल्स। ये सेक्शन के नीचे दोस्तों ऐड हो जाएगा। फुटर के